उत्तर भारत के मशहूर ज्योतिष और अनुसंधानकर्ता पंडित श्री नरेश नाथ जी। और नरेश नाथ जी ने जिस प्रकार से ज्योतिष को समझा है और उसका अनुसंधान किया है कि किस प्रकार एक व्यक्ति के व्यक्तित्व को बदला जाता है, किस प्रकार हम अपने भाग्य को छोटे से उपाय करके भी बदल सकते हैं और उन्नति की राहों में आगे चल सकते हैं, इस प्रकार से जो उन्होंने शोध किया, आओ आज हम उनसे बातचीत करते हैं और उनकी जुबान सुनते हैं कि किस प्रकार हम अपने भाग्य को बदल सकते हैं। हाँ तो नाथ जी जरा।
नमस्कार। आप सभी के देखने वाले दर्शकों को मेरा कोटि कोटि प्रणाम। आपके चैनल के माध्यम से मैं सभी को ये बताना चाहता हूँ कि ज्योतिष एक संपूर्ण विद्या है। ये पूरी तरह प्रमाणित है। इसमें कोई भी वहम, कोई भी इसमें जादू टोना ऐसी कोई चीज़ नहीं है। ये साइंस ऑफ स्टार्स है। लेकिन आजकल ये भ्रांति बन चुकी है कि जो भी आदमी किसी ज्योतिषी के पास जाता है तो उसको कहते हैं जी इसने पता नहीं क्या कर दिया या क्या करवा कर आ रहा है। पहले तो आप सभी को ये पता होना चाहिए कि ज्योतिष एक साइंस है। हमने साइंस को हिसाब से उसे चलाना है, ना कि उसे वहम के हिसाब से चलाना है। मेरी आयु इस वक्त फिफ्टी के करीब है। मैंने इसमें अपना सारा संपूर्ण जीवन इस लाइन को और ख़ास करके हिंदू धर्म को और उसकी प्रचंडता को बरकरार रखने के लिए किया। कारण संक्षिप्त में बताता हूँ। पहली चीज़ क्या है, जिस सभ्यता का धर्म मर जाता है उसका पतन हो जाता है। ये मेरी पहली प्रेरणा थी कि मैंने अपने जीवन में जब भी देखा पंडित जी ने ऐसा कह दिया, पंडित जी ने ऐसा कह दिया, और उसके बाद आदमी इतनी फ्रस्ट्रेशन में चले जाते थे कि उनको लगता था जैसे पंडित जी ने ये सारा नेगेटिव बोल दिया है, हमारा पता नहीं क्या हो जाएगा। मैंने पहले मैंने बीए किया, बीए भी मैंने डीएवी कॉलेज जालंधर से किया, उसमें मैं तीनों साल टॉपर रहा। लेकिन उसमें मेरा मुख्य विषय क्या था? संस्कृत, इंग्लिश और उसके साथ में मैथ, और सभी में मैंने टॉप किया। लेकिन आज संस्कृत कोई नहीं पढ़ रहा, उनको पता ही नहीं है कि हमारी संस्कृति क्या है। संस्कृत को लोप कर दिया गया। हर स्टेट ने अपने अपने लेवल पे संस्कृत को ऑप्शनल बनाया या बिल्कुल ही ख़त्म कर दिया। तो हमें क्या करना चाहिए? सबसे पहले मैं इस विषय में ये कहूँगा कि अगर आपको आपके बच्चे संस्कृत उनको मीडियम नहीं मिलता है तो कम से कम उनको हिंदी पढ़ाइए, ताकि उनकी उनको अपनी संस्कृति से जोड़िए। हिंदू धर्म आज पतन की ओर जा रहा है।
मेरा प्रयास इसमें क्या है, मैंने इसके ऊपर शोध किया। आप दूसरे शब्दों में कहेंगे तो मैं इस विषय का वैज्ञानिक हूँ और भारतीय ज्योतिष अनुसंधान के पेपर दिए और उनसे प्राप्त की डिग्री वो थी ज्योतिष रत्न का अवार्ड प्राप्त किया। लेकिन ये सभी मैंने उनके मापदंडों को पूरा करने के बाद प्राप्त किया। ज्योतिष एक पूर्ण साइंस है। मैं ग्रेजुएट हूँ, वो भी स्नातक, वो भी एक अच्छी डिग्री के साथ टॉपर हूँ, पोस्ट ग्रेजुएट इंग्लिश में हूँ। सत्ताईस साल मैंने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की नौकरी की, उसके साथ में अपना मैंने रिसर्च वर्क सारा जारी रखा। दो ढाई लाख आदमी का मैंने हॉरोस्कोप देखा, उसमें मैंने उनकी ज्वलंत जो उनकी समस्याएं थी उनको जाना। उसमें मैंने ज़्यादातर देखा कि लोग अपने ही भाग्य के लिए परेशान थे। बहुत सी भ्रांतियां ऐसी मैंने देखी कि पांचवें घर में किसी ने कहा जी आपके बच्चे के राहु आ गया जी, आपके बच्चे का तो भविष्य है ही नहीं जी, आपको तो कुछ नहीं मिलना। वही बच्चों को जब मैंने एक सरल उपाय कराया, आप कहते हैं ना बहुत महंगे उपाय कराओ, मेरे लिए ये सबसे ज़्यादा फेमस बात है कि मैं किसी भी कुंडली के लिए पर्टिकुलर उसके क्वेश्चन के अनुसार उसको सिर्फ एक या दो रेमेडीज़ बताता हूँ। वो भी इतनी सरल होंगी लेकिन वो हिंदू रीति के अनुसार होंगी। उनको बता के मैं उनको बोलता हूँ कि आप ये कीजिए। जैसे राहु का उपाय है कि राहु का का वस्तु क्या है, मूली। अब आप बताइए, पंडित जी आपको कहते हैं जी, वो कहते हैं नहीं जी हमारा सलोनी गुमेद लो या ऐसे करो, उससे वो कहते हैं जी इसके ऊपर क्या खर्चा आएगा जी, पाँच हज़ार दस हज़ार आएगा। मूली कितनी है, पाँच रुपये किलो, ज़्यादा होगी तो दस रुपये किलो। तो अगर आप पांच मूलियाँ लेकर महादेव के मंदिर पांच बुधवार चढ़ाएंगे, आपका निश्चय कल्याण होगा, आपके बच्चे का कल्याण होगा। तो उससे अगर बच्चा डॉ इंजीनियर बनता है, जिसके पांचवें खाने में राहु हो, वो बच्चा अगर इलेक्ट्रॉनिकल या दूसरे जो है कंप्यूटर साइंस में नहीं आगे बढ़ता है तो वो मैकेनिकल इंजीनियर और दूसरा जिसे हम कह सकते हैं कि वो भी टेक्निकली क्वालिफाइड बच्चा हो जाएगा। ये सारी चीज़ें मैंने अपने शोध के द्वारा सीखी, इसलिए मैंने ये विद्या को, मैंने जब भी इसको भ्रम में किए कराए में ये सारी चीज़ें सीखी तो मैंने देखा कि ये लोग सभी एक दूसरे को ज़्यादा से ज़्यादा डरा डरा के उनको कह रहे हैं कि नहीं हमसे ये करवाइए, ये मत करवाइए, ये मत कीजिए, आपने ऐसा किया होगा, ऐसे वैसे किया होगा तो आपका ये नुकसान हो रहा है। ज्योतिष शास्त्र में नुकसान का कोई योग नहीं होता, कोई ऐसा उपाय नहीं है जो आपका नुकसान कर सकता है या आपके पड़ोसी का नुकसान कर सकता है। ज्योतिष शास्त्र एक शुद्ध साइंस है, इसे साइंस ऑफ प्लैनेट्स मानिए और इसको एक पढ़े लिखे व्यक्ति की विद्या माननी चाहिए। दूसरा, मेरा इस विषय में सिर्फ एक ही बात मैं कहूँगा कि आप जैसे किसी डॉक्टर को दिखाने के लिए जाते हैं तो उसकी डिग्री क्वालिफाई करते हैं ना कि ये एम बी बी एस होना चाहिए, एम डी है, एम डी मेडिसिन है, एम डी ऑर्थो है, एम डी ये है, एम डी वो है, डी एम होना चाहिए, डी एम गैस्ट्रो होना चाहिए। उसी तरह आप ज्योतिषाचार्य को भी परखें, उसके बारे में पता करें कि इसने क्या किया हुआ है, क्या इसका बैकग्राउंड है।
अब आप जरा थोड़ा इस पर प्रकाश डालें कि भी उपाय हमें महंगे करने चाहिए या सस्ते करने चाहिए, किसके किस अनुरूप हमें उपाय करने चाहिए।
सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ जो मेरे प-, मेरे प्रैक्टिस के अनुसार जो मैंने देखी है उसके हिसाब से मैं आप सभी को एक बहुत ही अमोघ चीज़ बताने जा रहा हूँ, जो उसमें पैसा क्या कुछ भी नहीं लगेगा। मैंने मेरे पास कम से कम जो है वो पचास हज़ार से लेकर एक लाख तक बच्चों की कुंडलियाँ आई। मैंने उन बच्चों को आज तक एक ही बात कही है कि बेटा आपके मान लीजिए तीन ग्रह खराब है, चार ग्रह खराब है, आप इनका कोई उपाय नहीं करना है। आपने सिर्फ क्या करना है, सुबह उठकर अपने मम्मी और पापा के पाँवों को हाथ लगाना है और उनसे आशीर्वाद लेना है। ये सृष्टि का सबसे अमोघ उपाय माना जाता है। उपाय भी मान लो और ये सबसे बड़ी दैवी विद्या है। क्यों? भगवान गणेश की इसमें कथा आती है, वो कहते हैं ना कि उन्होंने अपने माता पिता की, माता पार्वती और शंकर जी की परिक्रमा की थी, तो आज वो अग्रगण्य हैं, आज अग्र पूजनीय है। इसी तरह अगर बच्चों आप अपने माता पिता के पाँवों को सुबह उठकर छू लो, आपको कोई रेमेडी करने की ज़रूरत नहीं होगी। अगर आपकी माता आपको सच्चे दिल से आशीर्वाद दे दे सुबह उठते ही कि बेटा तेरा कल्याण हो, तेरी नौकरी लग जाए, वो लगेगी। ये मैं 200% शर्तिया बोलता हूँ। अगर आपके पापा आपको सुबह उठकर कहें कि बेटा तेरा कल्याण हो, तुझे कोई बीमारी ना हो, कोई भी आपको असाध्य रोग भी है, पिता ब्रह्मा होता है, ब्रह्मा के मुख से निकला हुआ वाक कभी भी खाली नहीं जाता है। ये सबसे अमोघ है।
दूसरा, आपने नाथ संप्रदाय से, जैसे नाथ हमारे गोरखनाथ जी थे, तो आध्यात्मिक शक्ति और वो आंख बंद करके दूर देख लेते थे क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। तो जब आपके अंदर ये शक्तियाँ आई या आपने उनको अपनाया, उनकी शरण में गए, तो कहीं ना कहीं अनुभूति आपको उनकी होती है या उनकी शक्तियाँ आपके अंदर विराजमान है, या आपने जो आपके पास जातक आता है आप उसको अपनी अंतरात्मा शक्ति से कुछ देख पाते हो, कैसे बता पाते हो, इसके बारे में ज़रा रोशनी डालें।
आपने बहुत ही उत्तम क्वेश्चन पूछा।
ज्योतिष में सबसे बड़ी जो है, ज्योतिष इटसेल्फ एक थर्ड आई मानी जाती है। उसके आगे भी मेरी क्वेरीज शांत नहीं हुई तो मैं गुरु गोरखनाथ जी की गद्दी के साथ जुड़ा। उसमें पंद्रह साल मैंने बाबा गुरु गोरखनाथ जी के शिष्य बाबा स्वरूपनाथ जी से मैंने दीक्षा ली। ये मैंने मुंदरे डाली हैं, लेकिन दिखावे वाली नहीं डाली कि जिससे आम आदमी प्रेरित होकर मेरी तरफ आकर्षित हो। इसमें गुरुनाथ जी ने मुझे ब्रह्म शक्तियों के बारे में बताया। उसके अलावा उन्होंने मुझे इसमें साधना, जल साधना, अग्नि साधना ये मैंने की हुई हैं। इससे जल साधना में मैं हर की पौड़ी में इतने पाँव में, पानी में खड़े होकर मैंने जल साधना की। किसकी की? जगदम्बा माता पार्वती की। उसकी माता पार्वती ही आदि शक्ति हैं, उसी से शक्तियाँ प्राप्त होती हैं। या गुरुनाथ, तो महादेव की शक्ति मैंने जो है, महादेव का जो है वो रुद्रा अष्टक का पाठ शुरू किया। इन शक्तियों को मैंने पंद्रह से बीस साल से मैंने इनको जागृत किया और आज मैं आपको फ़ख्र के साथ कहता हूँ कि ऑल ओवर वर्ल्ड, दुनिया के हर कोने में मेरे फ़ैन हैं, लेकिन किसी को भी मेरे पास आने की ज़रूरत नहीं होती है। अगर कोई भी व्यक्ति किसी भी तरह की अध्यात्म योग या किसी भी बीमारी गंभीर रूप से कहीं भी घायल पड़ा हो और वो त्रस्त हो गया हो, तो उसे मेडिटेशन, इसे कहते हैं मेडिटेशन पावर, जिसे हम कहते हैं telepathy power of a person. आपके दिमाग जो है, हमारा दिमाग एक गिरी है, ये मैग्नेट है, इसको आप तप की शक्ति से जागृत कर सकते हो। आज आपके चैनल के माध्यम से मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि इससे आप समझने की कोशिश कीजिए कि हम लोग अध्यात्म योग को कैसे एक्सरसाइज करते हैं। हमने ऐसे बैठना है साधक के रूप में, उसके बाद में यहाँ से हमारा जो है पहला ये चक्कर चलते हुए ओम, यहाँ पे आपको अपने अंदर, यहाँ पे अगर आपको अपना शिवलिंग नहीं नज़र आता है तो आप बेकार हो, आप नाथ नहीं हो। यहाँ शिवलिंग के साथ में ही एक यज्ञ अग्नि आपको इस जगह पे मिलेगी। इस अग्नि से ज्वाला निकलकर यहाँ जाएगी। ये तृतीय चक्कर है, यही अमोघ चक्कर है। यहाँ से एक स्क्रीन खुलेगी, आप वर्ल्ड के किसी भी कोने में देख सकते हो। लेकिन ये विद्याएं प्रदर्शन के लिए नहीं है, सिर्फ लोक कल्याण के लिए हैं। इससे मैंने किसी को उजागर नहीं कर सकता। मैं ये बताता हूँ कि पीछे एक सिख फैमिली के बच्चे को प्रॉब्लम आई थी। उसने कहा जी मॉम मैं डिप्रेस हो गया हूँ, पापा मैं डिप्रेस हो गया हूँ, मुझे जीने का कोई मकसद नहीं है।
मैंने उसको एक रात में अपने यहाँ से महामृत्युंजय की ताकत देकर दूसरे दिन वो अपनी जॉब पे चला गया। ये शक्तियाँ प्रदर्शन के लिए नहीं कि आप मुझे ऐसे कहो कि मैं इससे कुछ निकाल सकता हूँ, नहीं निकाल सकता। लेकिन हर प्राणी के अंदर ईश्वर है। आप भी अपने अंदर बैठे यहाँ पे महादेव को देखिए, अपने इष्ट को देखिए। यहाँ से जब ऊर्जा प्रकट होगी तो आपकी सबसे बड़ी पावर, जिसे आप तृतीय दृष्टि कहते हैं, वो उजागर हो जाएगी। और उसके उजागर होते ही आपको स्वयं पता लगेगा कि मेरा दिशा निर्देश क्या है, मेरा रास्ता क्या है, मैंने करना क्या है। आप जोशियों से पूछने जाते हो जी मैं क्या करूं, आप स्वयं अपना रास्ता आप बना सकते हैं। ये ऊर्जाएं हैं जिनको जागृत कीजिए। ये हमारे सप्त ऋषियों की ब्रह्म विद्याएं हैं, इनका प्रयोग कीजिए, इनको अक्षर से आप चलाइए, इससे आपका निश्चय ही कल्याण होगा। ये मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि आप बच्चे जो मेरे इस भारत की पीढ़ी हो, आप जो छोटी आयु के हो, आप रोज़ सुबह उठकर गायत्री मंत्र का 21 बार जाप कीजिए और माता गायत्री को यहाँ महसूस कीजिए। आपको रोज़ दिशा निर्देश मिलेगा कि बेटा आप ये पढ़ो। आपको किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको किसी एस्ट्रोलॉजर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मम्मी पापा को भी आप ही बताओगे, मम्मा मैंने इंजीनियर बनना है, मैंने डॉक्टर बनना है, मैंने सीए बनना है। ये ऊर्जाएं हैं, इन ये कोई शक्तियाँ नहीं कि हमने ऐसे छू मारना है तो किसी को आग लग जाएगी या कुछ होएगा, नहीं। आप स्वयं अपनी एनर्जी को, अपने अंदर के भगवान को जगाइए। गुरु गोरखनाथ जी की गद्दी कभी भी नहीं कहती है कि आप मेरे से जुड़ो, वो कहते हैं कि आप अपने देवता से जुड़ो। आपका देवता यहाँ पे वास करता है, उसको यहाँ ढूंढिए, वो बाहर कहीं नहीं है, उसको यहाँ ढूंढिए, वो आपको प्रचंड रूप से आपकी मदद करेगा। आपका दिमाग, आप कहते हो मैं पढ़ता हूँ, मैं पढ़ती हूँ, मुझे याद नहीं रहता, पेपर में रिप्रोड्यूस नहीं कर सकता, तो आप एक बार पढ़ने की आदत डालिए। रोज़ ऐसे बैठकर इस अंगूठे को इसके साथ में ऐसे बांध दीजिए, ये लॉक हो गया, ये भी ऐसे रख के इसको लॉक कर दीजिए और इसको लॉक करके और रोज़ ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्, और उसके साथ में करिए देखिए आपके ये सारे कानों के पर्दे, सिर के पर्दे सारे सारे जागृत हो जाएंगे, आपकी ऊर्जाएं चार्ज हो जाएंगी, आपका ब्रेन एक्टिव हो जाएगा, आपको पढ़ा हुआ भूलेगा ही नहीं।
हमारी रासायनिक विद्या, हमारे ऋषियों की विद्या आज भी विद्यमान है। आप सिर्फ उसको प्रैक्टिस कीजिए, उसको तंत्र, टूना, जादू ये मत सोचिए, ये रासायनिक क्रियाएं हैं, इनको रसायन क्रिया मानिए, इससे निश्चय ही इस देश की जनता का भला होगा।
बहुत बहुत धन्यवाद। आज हमारे अर्थ प्रकाश के टीवी चैनल के दर्शकों को जिस प्रकार से श्री नाथ जी ने एक नया सुझाव दिया, एक नए नए तरीके बताए किस प्रकार हमें आध्यात्मिक शक्तियाँ खुद ही जागृत करके अपने भाग्य को उजागर करना है, उसको अच्छा बनाना है, तो इसके लिए हम एक बार फिर नाथ जी का धन्यवाद करते हैं और आशा करते हैं एक बार फिर कभी हम दोबारा से आपसे धन्यवाद।
जरूर। मैं जय गुरु गोरख।
जय।
ताज़ा अपडेट्स के लिए Arth Parkash TV को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।